संजू सैमसन ने IPL में अपना कप्तानी का सफर शतक के साथ शुरू किया। अपनी पहले कप्तानी वाले मुकाबले में 93 रन मनाये थे। अपनी पहले करें तो अभी तक इन्होंने और डियर में ही IPL में शतक लगाया है। वो तीन IPL शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज भी है। संजू सैमसन ने शतक लगाने में AB Develiers की बराबरी भी कर ली है। Develiers ने भी IPL में तीन शतक लगाये हैं। तो IPL में अभी तक सबसे ज्यादा शतक क्रिस गेल के नाम है। क्रिस गेल ने IPL में अभी तक कुल 6 शतक लगाये हैं। संजू सैमसन का ऐसा जोड़दार शतक लगाने के बावजूद राजस्थान रोयल्स को हार का सामना करना पड़ा। आखरी गेंद पर जीत के लिए राजस्थान को 5 रनों की अवशकता थी। और ऐसे में सबको यही उमीद थी कि शायद संजू सैमसन छक्का लगा कर ये मैच अपनी टीम को जिताएंगे। लेकिन ऐसा ना हो सका, गेंद हवा में तो गई, टाइमिंग भी अच्छी हुई, लेकिन संजू सैमसन बाउंडरी पर कैच कर लिए गए। बहरहाल संजू सैमसन ने मुकाबला तो नहीं जीता, लेकिन फैन्स का दिल जरूर जीत लिया। कैसे लगी आपको हमारी ये खबर हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, साथी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों की अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा डिजिटल प्लाटफॉर्म टीवी नाइन भारत वर्ष। मैं हूँ डॉक्र शिखार चर्मा, टीवी नाइन डिजिटल पर देखिए मेरे साथ, आप विट तो सब हिट। हमने की गल्ती फिर एक बार, कोरोना ने किया दोबार अप रहा, मास्क दो गजदूरी, करें अपनी सुरक्षा पूरी, कोरोना टीका हम सब को लगाना है, मिलकर साथ समस्दारी से कोरोना को हराना है